हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरे बचपन की फेवरेट काले चने की सब्जी, जो ब्रेड के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। चलिए बनाना शुरू करें। तीन लीटर का कुकर ले लें और उसमें डाल दें ढाई कप भीगा हुआ काला चना। मैंने आठ से नौ घंटे इसे भिगोने के लिए रख दिया था। अब इसमें ऐड कर दिया है दो कप पानी और हाफ टी स्पून नमक। ढक्कन लगा देते हैं और मीडियम फ्लेम पर हम इसे बॉईल करने के लिए रख देंगे। लगभग छः से सात सीटी ले लेनी है। उसके बाद गैस को बंद कर दें और अपने आप प्रेशर निकलने के बाद कुकर का ढक्कन खोलना है। तो चनों को बॉईल करने के लिए रख देते हैं और अब चेक कर लेंगे। तो ढक्कन को खोल लेते हैं और एक चने को मैं हाथ में लेकर देखूँगी दबाकर। ये देखिए अच्छे से उबल चुका है। तो हमारे चने अच्छे से उबल चुके हैं और अब तैयारी करते हैं हम सूखे मसालों की। तो यहाँ पर हम साबुत मसाले एक पैन में इकट्ठे करते जा रहे हैं। जैसे मैंने यहाँ पे धनिया लिया है, साबुत सौंफ ली है, आधी बड़ी इलायची ली है और दो तेज पत्ते लिए हैं। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा जीरा, चना दाल, मूंग दाल, थोड़ी सी उड़द की दाल और थोड़ी सी अरहर की दाल लेंगे। जितनी भी चीज़ें मैं डाल रही हूँ सारी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई हैं। सूखा नारियल है थोड़ा सा और दाना मेथी, सरसों ले लेंगे और अब कम आंच पर हम इसे भूनेंगे। ध्यान रखिए मसाला जलना नहीं चाहिए, अच्छी सी खुशबू आनी चाहिए और मसाला जो हमारे दाल डाली है वो थोड़ी सी पिंक हो जानी चाहिए। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में लाइक शेयर करना ना भूलें और कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि जब तक आप कमेंट नहीं करेंगे मुझे कैसे पता लगेगा कि मेरी रेसिपीज़ कैसी बन रही हैं। और आप मेरे चैनल को सर्च कर देख सकते हैं, बहुत अच्छी अच्छी मैंने recipe शेयर की हैं, आपको बहुत पसंद आएंगी। ये देखिए मसाला अच्छी तरीके से भून चुका है, गैस को बंद कर देते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। ये देखिए ठंडा करने के बाद मैंने इसे मिक्सी के जार में डाल दिया है। ढक्कन से बंद कर देंगे और इसे एकदम बारीक पीस लेंगे। चेक कर लेते हैं। ये देखिए एकदम बढ़िया मसाला हमारा पिसकर तैयार हो चुका है। तो अब तैयारी करते हैं हम चने बनाने की। मैंने एक कढ़ाई ले ली है मोटे तले की और इसमें लगभग दो टेबल स्पून घी को मैंने डाल दिया है। इस गरम घी में डालेंगे थोड़ा सा जीरा और जीरा जब चटकने लगे तो उसके बाद इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर, बहुत थोड़ा सा। अब इसमें एक टेबल स्पून अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर देंगे। अच्छे से इसे भूनना है लगभग थर्टी सेकेंड्स। उसके बाद हम इसमें कटे हुए टमाटर डालेंगे। मैंने टमाटर को पहले से ही काट करके रखा हुआ है एकदम बारीक बारीक, और ये लगभग तीन टमाटर हैं। टमाटर को हमें जब तक भूनना है जब तक कि टमाटर नरम ना हो जाए, लेकिन उससे पहले हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर डाला है स्वाद अनुसार लाल मिर्च का पाउडर, मिक्स कर लेते हैं। और अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा काला नमक स्वाद के अनुसार। काले नमक का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। और अब इसे लगातार चलाते हुए हम टमाटर को भूनेंगे। फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है, ज़रूर से बनाना। मुझे तो ये बहुत पसंद है। देखिए, टमाटर अच्छे तरीके से गल चुके हैं तो अब इसमें ऐड कर देंगे हम उबले हुए अपने चने। पानी सहित इसमें ऐड करना है। अब इसे थोड़ा सा मैश कर लेंगे। मैंने इससे पहले भी काले चने की recipe अपने यूट्यूब चैनल पर शेयर की हुई है, लेकिन उसे थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाया। आप उसे ज़रूर से देखिएगा, आपको वो recipe भी बहुत पसंद आएगी। और यहाँ पर देखिए, मैंने चनों को इस तरीके से मैश कर लिया है। कुछ चने साबुत हैं और कुछ मैंने मैश कर लिए हैं। अब इसमें आवश्यकता के अनुसार पानी ऐड करेंगे, जितना गीला आपको रखना है। मुझे थोड़ा सा गीला पसंद है, इसलिए मैं इसे गीला रखूँगी। और इस तरीके से मैश की हुई जो काले चने की सब्ज़ी होती है, वो ब्रेड के साथ बहुत टेस्टी लगती है। इसमें मसाला ऐड कर देते हैं, जितना मसाला आपको पसंद हो। ये वही मसाला है जिसे हमने भूना था और पीसा था। तो यहाँ मैंने लगभग चार से पाँच चम्मच के करीब मसाला ऐड कर दिया है। मसालों को अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर देते हैं और ये मसाला डालने के बाद थोड़ा सा ड्राई हो जाता है, तो यहाँ पर आप पानी ऐड कर सकते हैं। अब थोड़ा सा chole masala इसमें ऐड कर दिया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। चने की सब्ज़ी को पतला या गाढ़ा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी क्योंकि मुझे ये थोड़े से गाढ़े लग रहे हैं। तो आधा कप पानी इसमें ऐड कर देते हैं और अब कम आंच पर इसे लगातार चलाते हुए लगभग 10 से 15 मिनट पकाएंगे, जिससे बढ़िया सी बन जाए। और ये देखिए हमारे चने की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो चलिए सर्व करते हैं। और गैस को बंद करने के बाद मैंने इसे सर्व कर दिया एक बाउल में। बहुत ही टेस्टी हमारी चने की सब्ज़ी बनकर तैयार है। इस गर्मा गर्म सब्ज़ी को आप ब्रेड के साथ एंजॉय करें, आपको बहुत मज़े आएंगे। आप चाहें तो इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं। आज की आपको ये recipe कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। यदि recipe पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ये देखिए कितनी बढ़िया सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनी है। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स इसी तरह फिर मिलेंगे आपके साथ एक नई recipe में। तब तक के लिए thank you, bye bye.